चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आपको नए वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज की राशियों के बारे में और कैसा रहेगा आपका दिन। हम शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 17 नवंबर 2024 रविवार का दिन है। मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि पूरे दिन और रात रहेगी। भरणी नक्षत्र शाम छह बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद कृत्तिका नक्षत्र शुरू होगा। शुक्ल योग शाम पांच बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद ब्रह्म योग का आरंभ होगा। घर करण दोपहर एक बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। इसके बाद वणिज करण होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह चार बजकर बीस मिनट से पांच बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त जो दिन का सबसे शुभ समय होता है दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि में संचार करेंगे जबकि सूर्य वृश्चिक राशि में स्थित रहेंगे। 17 नवंबर 2024 रविवार को आप कई मीटिंग्स में हिस्सा लेना चाहेंगे और कुछ लोग आपके कार्य प्रदर्शन पर चर्चा कर सकते हैं। अपनी कड़ी मेहनत से आपको शानदार परिणाम मिलेंगे और आप पुरस्कार का पूरा आनंद लेंगे। हाल ही में आए धन की कमी से उत्पन्न अनसुलझे मामलों को सुलझाने के लिए अतिरिक्त आय का उपयोग करें। अपने रिश्ते की स्थिति के प्रति सतर्क रहें, क्योंकि जो मतभेद आप महसूस कर रहे हैं उन्हें सुलझाने के लिए सच्चे दिल से प्रयास की आवश्यकता है। आपके नेतृत्व कौशल आपके व्यवसाय और व्यक्तिगत रिश्तों में आपकी मदद करेंगे। आप भावनात्मक बातचीत में प्यार, जुनून, शांति और अंतरंगता पर ध्यान केंद्रित करना चाहेंगे। पैसे की दौड़ में आप आगे बढ़ रहे हैं। हालांकि अपने दोस्तों और प्रियजनों को पीछे छोड़ने के कारण आप उदास महसूस कर रहे हैं, लेकिन हंसी और प्यार के साथ स्वास्थ्य आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है। आप चाहते हैं कि आपका जीवन अच्छा हो और आप जानते हैं कि मनोरंजन, प्यार और आनंद के लिए कुछ हद तक पैसे की आवश्यकता होती है। अगर रिश्तों और धन में से किसी एक को चुनना पड़े तो आप हमेशा रिश्तों को प्राथमिकता देंगे। पारिवारिक जीवन में आज मिश्रित परिणाम हो सकते हैं। आज आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना होगा, खासकर अपने वाणी के साथ। वैवाहिक जीवन में आज आपको अपने जीवन साथी की बातों पर ध्यान देना होगा और उन्हें समर्थन भी देना होगा, अन्यथा आपस में कहासुनी हो सकती है। ससुराल पक्ष के रिश्तेदारों से आर्थिक लेन देन से बचना चाहिए। आपको आज किसी पारिवारिक कारण से यात्रा करनी पड़ सकती है। लव लाइफ में आप अपने रिश्ते को लेकर कुछ योजनाएं बना सकते हैं। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहेगा।
कार्यक्षेत्र में अपनी योग्यता के अनुसार काम करने से आपको सफलता मिलेगी और किसी का भी मुकाबला करना मुश्किल होगा। महिला मित्रों से आपको आज अच्छा लाभ मिलने की संभावना है। कारोबार में अच्छा लाभ मिलेगा, लेकिन धन उधार देने से बचें। आपके चारों ओर का माहौल खुशनुमा रहेगा। आपको अपनी किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा, अन्यथा बाद में पछतावा हो सकता है। अपने शरीर की थकान को दूर करने और ऊर्जा स्तर को बढ़ाने के लिए आपको पूरी तरह से आराम की जरूरत है, नहीं तो शारीरिक थकावट आपके मन में निराशावाद पैदा कर सकती है। अपने जीवन साथी के साथ मिलकर आज आप भविष्य के लिए कोई आर्थिक योजना बना सकते हैं और उम्मीद है कि यह योजना सफल होगी। आपके जीवन साथी की सेहत को लेकर आपको थोड़ी चिंता हो सकती है, लेकिन यदि आप थोड़ी और कोशिश करेंगे तो आज भाग्य आपका साथ देगा, क्योंकि यह आपका दिन है। लगता है कि आपके वरिष्ठ आज देवदूतों जैसा व्यवहार करेंगे। आज रात को अपने जीवन साथी के साथ खाली वक्त बिताते हुए आपको महसूस होगा कि आपको उन्हें और भी समय देना चाहिए। कहते हैं कि स्त्रियां शुक्र और पुरुष मंगल ग्रह के प्रभाव में होते हैं, लेकिन आज के दिन विवाहित शुक्र और मंगल एक दूसरे में घुल जाएंगे। आज आपको कुछ सावधानियां बरतनी होंगी, खासकर गुस्से में आकर किसी को कुछ ना कह दें, क्योंकि इससे बाद में पछतावा हो सकता है। क्रोध पर नियंत्रण रखें। लव लाइफ की बात करें तो आप और आपके जीवन के किसी खास व्यक्ति के बीच हुआ विवाद अभी भी आपको परेशान कर सकता है। आप अपने रिश्ते के भविष्य को लेकर चिंतित हैं और इसे सुलझाने का सबसे अच्छा तरीका है ईमानदारी और दिल से अच्छे इरादों के साथ काम करना। किसी रिश्ते में अंत भी कभी जरूरी हो सकता है। अपने गुप्त डर या पछतावे से आपको आगे बढ़ने में मदद मिल सकती है। परिवार या पड़ोसियों को आपकी मदद की आवश्यकता पड़ सकती है, क्योंकि वे बच्चों से जुड़े किसी संकट से गुजर रहे हैं। आप इस समय अपना पूरा समय इच्छाओं और प्रेम को देना चाहते हैं। अपनी शारीरिक इच्छाओं को आप स्पर्श के माध्यम से उत्तेजित कर सकते हैं। आपका उत्साह इस सुखद अनुभव को कम नहीं होने देगा। जीवन के इस आनंद के साथ एक बेहतरीन और स्वस्थ जीवन शैली भी मददगार साबित होती है। एक करीबी दोस्त, रोमांटिक साथी या मेहमान को खुश करना भी एक स्वस्थ और फलदायी जीवन शैली का हिस्सा है। खुश रहें और अपने आत्मविश्वास को गिरने न दें। जीवन को जीना, उसे प्यार करना और जीवन की छोटी छोटी खुशियों में आनंद ढूंढना, इससे बेहतर और कोई अनुभूति नहीं हो सकती।
आज आपके काम की समीक्षा की जा सकती है। आपको अपनी मेहनत का फल मिलेगा और इसमें आपके अधिकारी या करीबी साथी भी शामिल होंगे, जो आपके नेतृत्व के गुणों को नोटिस करेंगे। आपकी पदोन्नति और रैंक में वृद्धि हो सकती है। मिल रही तकलीफों का मजा लें, लेकिन अपने लक्ष्य पर भी ध्यान दें। किसी बड़ी कंपनी से अच्छे अवसर मिल सकते हैं, इसलिए अपने सभी निर्णयों को सोच समझ कर लें और अपने साथी की सलाह भी लें। अनुबंधों की समीक्षा करें और सावधानी से खरीदारी करें ताकि बाद में पछतावा न हो। आज आपका ध्यान केवल भौतिक पहलुओं पर केंद्रित होगा, जैसे प्यार, लगाव और संजीदगी। एक अच्छे दोस्त या साथी को खोने का विचार आपको उदास कर सकता है। आपका शारीरिक स्वास्थ्य अब सुधरने लगा है, जो आपके लिए एक बोनस की तरह है। पैसे का प्रभाव आपको खुशी देगा। आप अभी जिस स्थिति में हैं उसका कारण आपका भाग्य नहीं, बल्कि आपकी कड़ी मेहनत और श्रम है। अभिभावक होने के साथ साथ आप रोमांटिक या यौन संबंधों के लिए पूरी तरह सजग हैं। आपकी गतिविधियां आपको व्यस्त नहीं रखेंगी। इस राशि के जातकों को आज कार्यक्षेत्र में लाभ मिलेगा, लेकिन दिन खर्चीला भी रहेगा, जिससे बचत करना मुश्किल होगा। विपरीत लिंगी सहकर्मियों से बातचीत और व्यवहार में सतर्क रहना चाहिए, नहीं तो कहां सुनी हो सकती है। आप आज यात्रा और शौक पर खर्च करेंगे। अगर आप दीर्घकालीन निवेश करेंगे तो यह आपके लिए फायदेमंद रहेगा, लेकिन छोटी अवधि के निवेश में नुकसान हो सकता है। सेहत के मामले में इस राशि के जातकों को स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। सलाह दी जाती है कि आज संयमित खानपान पर ध्यान दें। आपकी कोई दबी हुई समस्या आज बढ़ सकती है, इसीलिए जिन जातकों को सांस संबंधित समस्याएं हैं उन्हें विशेष ध्यान रखना होगा। यदि आप क्रेडिट कार्ड का उपयोग सोच समझकर करते हैं तो यह आपके लिए लाभकारी रहेगा। आज किसी नए इंश्योरेंस प्लान पर विचार करना आपके लिए शुभ हो सकता है। जिनका झुकाव निवेश की ओर है वे आज योजना बनाकर कदम उठा सकते हैं, क्योंकि समय अनुकूल है। क्रिप्टोकरेंसी में निवेश करने वालों के लिए यह एक सकारात्मक दिन साबित हो सकता है। अगर आप रियल एस्टेट में संपत्ति खरीदने का सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। अपने पर्सनल फाइनेंस को बेहतर ढंग से मैनेज करने के लिए आज नए तरीके अपनाना फायदेमंद हो सकता है। लोन एप्लीकेशन के लिए आज का समय शुभ है, सफलता मिलने की प्रबल संभावना है। अगर आप मॉर्टगेज के लिए कोई निर्णय लेना चाहते हैं तो आज आपकी राशि के सितारे आपके साथ हैं। बिजनेस के क्षेत्र में एक नया स्टार्टअप शुरू करने के लिए दिन शुभ है। स्टॉक मार्केट में निवेश के लिए भी समय अनुकूल है, सही निर्णय आपको लाभ दिला सकता है। आपकी राशि के अनुसार आज लग्जरी कार खरीदने का सपना साकार हो सकता है।
शिक्षा से जुड़े लोगों के लिए ऑनलाइन एजुकेशन कोर्स शुरू करना या सीखने की नई प्रक्रिया अपनाना लाभकारी रहेगा। अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए उत्तम है। डिजिटल मार्केटिंग से जुड़े लोगों को आज नए अवसर मिल सकते हैं जो भविष्य में लाभकारी सिद्ध होंगे। ई कॉमर्स रणनीति पर काम करने वालों के लिए आज का दिन नए प्रयोग करने का है। अगर आप वेब होस्टिंग से जुड़े व्यवसाय में हैं तो निवेश के लिए समय अनुकूल है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज वजन घटाने के प्रोग्राम शुरू करना फायदेमंद रहेगा। आपकी राशि के अनुसार स्वस्थ जीवन जीने के लिए आज छोटे छोटे बदलाव लाने का सही समय है। साथ ही अगर आप लग्जरी वॉच खरीदने की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए शुभ है। अंत में फिटनेस इक्विपमेंट खरीदने के लिए यह समय आपके प्रयासों को सार्थक बना सकता है। आज का उपाय है कि आप सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें लाल फूल, अक्षत, चावल और गुड़ मिलाकर सूर्य को अर्पित करें। इसके बाद गाय को गुड़ और ताजी रोटी खिलाने से सूर्य मजबूत होता है और जीवन में सकारात्मक ऊर्जा आती है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।